हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं YouTube channel chemistry with car. आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे electrophilic aromatic substitution. Electrophilic aromatic substitution में हमने पढ़ा अभी तक हैलोजनेशन, नाइट्रेशन, सल्फोनेशन। अब बारी है FRIEDEL CRAFTS ALKYLATION का एंड then FRIEDEL CRAFTS acylation, और इस तरह से main topic electrophilic aromatic substitution का खत्म हो जाएगा। उसके बाद छोटा-छोटा कुछ टॉपिक्स होगा उसे भी पढ़ेंगे, बट फिलहाल अभी हमें पढ़ना है Friedel Crafts alkylation. Friedel and Crafts ये दो साइंटिस्ट थे। इस दोनों ने मिलके बेंजीन पे एल्काइल ग्रुप लाने का नया तरीका ढूंढा था। यह तरीका यह था कि बेंजीन का रिएक्शन करा दिया जाता था कार्बोकेटायन से। कार्बोकेटायन बेंजीन के साथ रिएक्शन करके सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करता था और इसी रिएक्शंस को बोला गया FRIEDEL CRAFTS ALKYLATION. ठीक है, तो देखते हैं, जैसा कि हम लोग पहले अक्सर देख, देखते आए हैं कि बेंजीन होता है, उसके साथ इलेक्ट्रोफाइल का रिएक्शन कराते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन हो जाता है। इंपॉर्टेंट क्या है? इलेक्ट्रोफाइल को जनरेट करना। इलेक्ट्रोफाइल जनरेट कैसे करेंगे? क्योंकि अगर एक बार जनरेट हो गया इलेक्ट्रोफाइल, उसके बाद तो इलेक्ट्रोफाइल का अटैक होगा बेंजीन रिंग पे, सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनेगा, देन डिप्रोटोनेशन होगा और सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन बन जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोफाइल का जनरेशन FRIEDEL CRAFTS ALKYLATION के लिए, एंड देन इसी में आ जाएगा एक रीअरेंजमेंट करके टॉपिक, उसको भी कवर करने का कोशिश करेंगे। अगर हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो उसको अगले लेक्चर में करेंगे। ठीक है, तो जो रिएजेंट होगा, इनफैक्ट हमने पहले लिखा है R X, R X and Lewis acid. एक चीज मैं बता दूं, इतना जरूर मैंने लिखा है, बट इंपॉर्टेंट तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा ये वाला फर्स्ट रिएजेंट ही है, R X and Lewis acid. देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं ये जो बेंजीन है, एक्चुअली बेंजीन अल्काइलेशन का मतलब क्या हुआ कि बेंजीन के ऊपर कोई अल्काइल ग्रुप का ला देना, कोई अल्काइल ग्रुप का आना।
अल्काइल ग्रुप मतलब C S three, C two H five, ये सब और क्या। तो इसका किसके साथ रिएक्शन कराएँ कि अल्काइलेशन हो जाए, इसके लिए हमने बोला आर एक्स ले लो और लुईस एसिड ले लो। आर एक्स, आर एक्स ले लो एंड लुईस एसिड ले लो। इनफैक्ट ये जो लुईस एसिड होता है ये होता है कैटालिस्ट और ये है रिएजेंट, इसी का इसके साथ रिएक्शन होगा। ठीक है, मतलब ये कैटालिस्ट है और ये रिएजेंट, ये इसका इसके साथ रिएक्शन होगा। अब ये कैटालिस्ट क्या करता है वो देखो। ये जो आर एक्स है, बाय द वे हम एक एग्जांपल ले लें आर सी एल, और लुईस एसिड के जगह पे हम ले लेते हैं A L C L three. ठीक है, तो ये दोनों मिलके, सॉरी, ये दोनों मिलके जनरेट कर देता है आर प्लस और A L C L four minus. ये जो आर प्लस है बन गया इलेक्ट्रोफाइल, अब बेंजीन रिंग पे अटैक करेगा, सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनेगा, देन डिप्रोटोनेशन होगा और डिप्रोटोनेशन होने के बाद ये बन जाएगा। ठीक है, तो यही है ओवरऑल FRIEDEL CRAFTS ALKYLATION। अब इसको हम डिटेल में देखते हैं। ठीक है, देखो, देखो आर एक्स क्या लेना है, आर एक्स और लुईस एसिड। एक मिनट, देखो अगर आर एक्स का मतलब हुआ कि अगर हम ले लें C S three C L और इसके साथ ले लें Lewis acid A L C L three. Generally Lewis acid लिया जाता है ए एल एक्स थ्री और एफ ई एक्स थ्री, ये दोनों में से कोई लिया जाता है। जनरली ये ज़्यादा कॉमन है, ये उतना कॉमन नहीं है। ठीक है, तो अगर C S three C L के साथ A L C L three लोगे, हम रिएजेंट जनरेट करने वाले हैं। फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर को हमने अभी उठाया है। क्या होगा, ये जो A L C L three है क्या करेगा, C S three C L और A L C L three, A L C L three के पास खाली ऑर्बिटल होता है, लुईस एसिड है ये, और इसके पास लोन पेयर है, तो ये जो लोन पेयर है, इस लोन पेयर और इसके खाली ऑर्बिटल के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो जाता है, जिसको फर्दर तुम इस तरह से दिखा सकते हो, C S three C L A L C L three, इधर प्लस चार्ज और इधर माइनस चार्ज।
हायर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे प्लस चार्ज, हाईली अनस्टेबल, इस वजह से ये बॉन्ड शिफ्ट हो जाता है इधर और बन जाता है देखो क्या, C S three plus and A L C L four minus. अब ये बन गया इलेक्ट्रोफाइल। अब जरा गौर करो, अगर बेंजीन रिंग रहेगा, बेंजीन रिंग रहेगा, यार इतना क्यों आवाज कर रहा है ये, इसके स, इसको अगर मिल गया सी एस थ्री प्लस तो क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल का अटैक होगा, बनेगा sigma complex, sigma complex C S three यहाँ पे अटैक किया तो ये आ गया सी एस थ्री, यहाँ पे प्लस चार्ज, इसी को बोलते हैं सिग्मा कॉम्प्लेक्स या एरेनियम आयन। देन डीप्रोटोनेशन होगा, डीप्रोटोनेशन कौन करेगा, A L C L four minus, A L C L four minus, ये यहाँ वाला हाइड्रोजन को निकाल लेता है और बन जाता है, यहाँ से H प्लस को निकाल लिया तो यहाँ निगेटिव चार्ज, निगेटिव चार्ज है प्लस, बॉन्ड बन गया। या ऐसे दिखा दो कि ये यहाँ से ले गया, ये यहाँ से ले गया H प्लस को, यहाँ पे लोन पेयर बचा और प्लस चार्ज, और लोन पेयर के साथ निगेटिव चार्ज, बॉन्ड बन गया, बन गया टॉलीन। बेंजीन के ऊपर मिथाइल ग्रुप जुड़ गया, इसी को बोलते हैं टॉलीन, ठीक है। हालांकि जो एल्काइलेशन होता है, एल्काइलेशन ये भी रिवर्सिबल होता है, इसका हर स्टेप, एल्काइलेशन का हर स्टेप रिवर्सिबल होता है, ये स्टेप भी रिवर्सिबल होता है और ये भी रिवर्सिबल होता है, ये तो रिवर्सिबल होता ही है, ये भी रिवर्सिबल होता है। बट एक चीज मैं बता दूं, दोनों स्टेप जरूर रिवर्सिबल होता है एल्काइलेशन का, लेकिन ट्वेल्थ लेवल में, IITJEE एडवांस लेवल में इस रिवर्सिबल रिएक्शन का कोई यूज नहीं है, इसका यूज हायर CHEMISTRY में है। हमने बताया था सल्फोनेशन में इस रिवर्सिबल रिएक्शन का भी यूज था, इसका भी यूज किया जाता है अलग-अलग प्रॉब्लम्स करने के लिए, अलग-अलग क्वेश्चंस के लिए, अलग-अलग चीज़ें पढ़ना है इस रिवर्सिबिलिटी पे बेस्ड भी, बट IITJEE लेवल में नहीं पढ़ना है, इसलिए हम इस रिवर्सिबल स्टेप्स का यूज, आ, अपने लेक्चर में नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं थोड़ा आगे। हालांकि हम बता दिए कि रिवर्सिबल है, अब इसको हटा देते हैं, अदरवाइज तुम लोग इससे कंफ्यूज होगे, या फिर अभी छोड़ देते हैं, बट हमेशा हम इस रिवर्सिबल साइन को यूज नहीं करेंगे।
ठीक है, आ, अब इसके बाद बढ़ते हैं थोड़ा आगे, जरा गौर करो। C H three A L C L four, अगर ये C H three C L नहीं होता, ये होता, नेक्स्ट एग्जांपल अगर हम ले लें C H three C H two C L और इसके साथ होता A L C L three, तो बताओ क्या बनता? इससे बनता C H three C H two, यहाँ जो सी एल है और इधर जो लुईस एसिड है, इसके बीच में बॉन्ड बनता, यहाँ पे प्लस चार्ज और इधर माइनस चार्ज, और इस तरह से फिर क्लोरीन पे हायर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे पॉजिटिव चार्ज अनस्टेबल, जिसके वजह से ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाता। बॉन्ड शिफ्ट होने का मतलब इस बॉन्ड का दोनों इलेक्ट्रॉन क्लोरीन पे चला गया, यहाँ पे प्लस चार्ज आ गया। देखो जनरेट हो गया, जनरेट हो गया सी एच थ्री, यार चौक चेंज करने दो, C H three C H three C H two plus and A L C H C L four minus, electrophile generate हो गया। अब फिर अगर बेंजीन रिंग रहे कहीं पे, बेंजीन रिंग रहे और इसको हम दे दें अगर C H three C H two C L और इसके साथ Lewis acid A L C L three. और एक और चीज बता दें, ये जो लुईस एसिड होता है अनहाइड्रस होता है, पानी नहीं, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो अनहाइड्रस A L C L three यहाँ से सी एल माइनस निकालता है, पॉजिटिव चार्ज बनता है, पॉजिटिव चार्ज इस पे इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन के थ्रू, आ, जुड़ जाता है बेंजीन के ऊपर ethyl group C H two C H three. ठीक है, अब बढ़ते हैं थोड़ा आगे नेक्स्ट एग्जाम्पल पे, तुम पॉज करके इसको नोट कर लो, हम बढ़ते हैं आगे।
देखो इसी तरह से अगर हम C H three C H two C H two C L लेते हैं और इसके साथ ले लेते हैं A L C L three, तो क्या होगा? इस क्लोरीन के लोन पेयर और इसके खाली ऑर्बिटल के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड फर्दर इधर माइनस और इधर प्लस, इस तरह से ये हायर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, जिसके वजह से ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा और बन जाएगा ये कंपाउंड, साथ में A L C L four minus. ध्यान देना, अब तुमको लग रहा होगा इसका मतलब ये हुआ कि अगर बेंजीन लें सर, बेंजीन और इसके साथ ये वाला कंपाउंड ले लें, इसी, इसी कंपाउंड को हमने ऐसे लिखा है, और इसके साथ Lewis acid A L C L three anhydrous A L C L three ले लें तो बनना चाहिए ये कंपाउंड, ये बनना चाहिए। बट फैक्ट ये है कि ये नहीं बनता है या बहुत कम बनता है, बनता यहाँ पे कोई और है, बनता है ये, जिसको बोलते हैं क्यूमीन। आगे ट्वेल्थ में आएगा ये क्यूमीन, क्यूमीन नाम आएगा आगे ट्वेल्थ में। ये कंपाउंड बन जाता है, ये नहीं बनता है। ऐसा क्यों होता है? यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है, पहले तो ये बनता है बट ये बड़ा कम स्टेबल होता है, जिसके वजह से यहाँ पे रीअरेंजमेंट हो जाता है। रीअरेंजमेंट क्या हुआ, गौर करना। ये जो कंपाउंड है ये, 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 ये रीअरेंज होके, ये रीअरेंज होके कन्वर्ट हो जाता है। इधर हम बताते हैं, ये जो है C H three C H two C H two plus, ठीक है। होता क्या है, ये कन्वर्ट हो जाता है C H three C H two C H C H three plus, इसमें कन्वर्ट हो जाता है। वजह होता है ये लेस स्टेबल होता है, लेस स्टेबल, और ये मोर स्टेबल होता है, इस वजह से ये इसमें कन्वर्ट हो जाता है। इसी को बोलते हैं रीअरेंजमेंट। अब रीअरेंजमेंट आ गया, अब इस पे थोड़ा डिटेल बात करना पड़ेगा कि ये हुआ कैसे सर, और ये कब कब होगा, इसके पहले वाले में क्यों नहीं हुआ था, ये सब का आंसर अभी मिलेगा। इसको हटा रहे, देखो इसको भी हटा देते हैं।
देखो होता क्या है, जैसे ही, आ, C H three C H two C L इसके साथ लुईस एसिड जुड़ने के बाद, रिएक्ट करने के बाद बनाता है ये कंपाउंड, ये, और साथ में A L C L four minus. इसके बाद होता है एक स्पेशल टाइप का स्टेप जिसको बोलते हैं रीअरेंजमेंट। होता क्या है, यहाँ पे तीन ऑप्शन है, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन और इस, ये मिथाइल ग्रुप। इस कार्बन पे क्या क्या है, जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है उस कार्बन पे पहले देखो क्या क्या है। इस कार्बन पे है दो हाइड्रोजन है, प्लस चार्ज है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है और यहाँ पे सी एच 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 है। गौर करना, जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज उसके बगल वाला कार्बन पे तीन ग्रुप है, दो हाइड्रोजन और एक ये बड़ा वाला ग्रुप, मतलब सी एच थ्री, तीन चीजें हैं इस कार्बन के बगल वाले कार-, कार्बन पे। अब देखो अगर ऐसा होता है कि यहां से, अच्छा अभी ये जो कार्बोकेटायन है कितना डिग्री है, ये है वन डिग्री कार्बोकेटायन। बट सोचो अगर ये H, H माइनस वन के इस पे शिफ्ट हो जाए, यहां से H माइनस निकले और इस पे चला जाए, तो ये प्लस खत्म हो जाएगा और यहां पे क्या जनरेट हो जाएगा, प्लस चार्ज जनरेट हो जाएगा, मतलब बन जाएगा कुछ ये, ठीक है। इसी को बोलते हैं hydride shift, hydride shift, hydride shift. Hydride H minus one के निकला और यहां पे शिफ्ट हुआ, इसलिए हाइड्राइड शिफ्ट। अब सवाल है हाइड्राइड शिफ्ट ही क्यों, मिथाइल शिफ्ट क्यों नहीं? देखो हम हाइड्राइड शिफ्ट भी कर सकते हैं, मिथाइल शिफ्ट भी कर सकते हैं, बट ध्यान देना शिफ्टिंग हमेशा जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है उसके बगल वाले कार्बन से होना चाहिए। शिफ्टिंग होने से, शिफ्टिंग तभी होगा जब नया कार्बोकेटायन जो बनेगा वो ज्यादा स्टेबल होगा। तो ये वन डिग्री था, ये टू डिग्री कार्बोकेटायन बन रहा है, इसलिए शिफ्टिंग होगा, क्योंकि हम जानते हैं वन डिग्री से टू डिग्री कार्बोकेटायन ज्यादा स्टेबल होता है। दूसरी बात, हाइड्राइड शिफ्ट करेंगे या मिथाइल शिफ्ट करेंगे, उसको शिफ्ट करेंगे जिसको शिफ्ट करने से कार्बोकेटायन ज्यादा स्टेबल बनता होगा। तो जरा गौर करो, जब हाइड्राइड शिफ्ट किए तो टू डिग्री कार्बोकेटायन बना, और जब ये पूरे मिथाइल को, ये सी एच थ्री को पूरे को सी एच थ्री माइनस बना के यहां शिफ्ट कर दो तो देखो क्या बन जाएगा, सी एच थ्री माइनस बनाओ, यहां पे प्लस आ जाएगा और यहां पे यहाँ तो दो हाइड्रोजन है ना, सी एच टू है, और ये यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी कार्बन है और दो हाइड्रोजन है, प्लस आ जाएगा, और ये मिथाइल यहाँ पे चला जाएगा। देखो क्या हुआ, अगर मिथाइल को शिफ्ट करोगे तो कुछ नहीं, जो पहले था वही रह गया, नहीं रह गया, C H three C H two C H two plus C H three C H two C H two plus. इसका मतलब इसको शिफ्ट होने से कोई फायदा नहीं हो रहा है, जबकि इसके शिफ्ट होने से स्टेबिलिटी बढ़ रहा है, इसलिए हाइड्राइड शिफ्ट हो रहा है। अगर यहाँ पे एक काम करते हैं, अगर यहाँ पे तीनों मिथाइल ग्रुप होता, ये कुछ इस तरह का कार्बोकेटाइन होता, इस तरह का कार्बोकेटाइन होता, ये भी मिथाइल, ये भी मिथाइल, ये भी मिथाइल, तब कोई दिक्कत नहीं, तीनों मिथाइल में से किसी मिथाइल को भी यहाँ पे शिफ्ट कर देते हम। इस मिथाइल को यहाँ से सी एच थ्री माइनस बन के निकलता और यहाँ पे आ जाता, तो देखो क्या हो जाएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा। तुम चाहो समझने में दिक्कत हो रहा तो इधर लिख दो C H three C H three C H three और यहाँ पे सी एच थ्री है ना, इधर C H three C H three C H three C H three, ठीक है। ये बेसिकली वन डिग्री कार्बोकेटाइन है और ये थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन है, क्योंकि जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है वो तीन अल्काइल ग्रुप से जुड़ा है, जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है वो एक ही अल्काइल से जुड़ा है, बाकी सॉरी सी एच थ्री नहीं, यहाँ पे क्या होना चाहिए, सी एच टू प्लस रहेगा, सी एच टू प्लस तब ना कार्बोकेटाइन होगा। ये कार्बन दो हाइड्रोजन से जुड़ा है और एक ही अल्काइल ग्रुप से जुड़ा है, इसलिए इसको सॉरी नहीं ठीक तो है, ये कार्बन दो हाइड्रोजन से जुड़ा है और तीन अल्काइल ग्रुप से जुड़ा है, इसका मतलब है सॉरी ये कार्बन दो हाइड्रोजन से जुड़ा है और ये इतना ना एक ही अल्काइल ग्रुप ना हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन है और ये थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन है, वन डिग्री से थ्री डिग्री, इसलिए ऐसा कुछ होगा। लेकिन अभी ये केस था नहीं, तो इसको हम बाद में देखते हैं, इसके बाद का एग्जाम्पल्स लेंगे तब। अब देखो क्या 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कार्बोकेटाइन अगर बना है तो अल्काइल शिफ्ट हो सकता है, हाइड्राइड शिफ्ट हो सकता है, लेकिन तब हो सकेगा, तब होगा हाइड्राइड शिफ्ट या अल्काइल शिफ्ट जब शिफ्टिंग होने के बाद कार्बोकेटाइन स्टेबल बनेगा। ठीक है, यहाँ पे कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी बढ़ा है इसलिए शिफ्टिंग हुआ है। ऐसा होता कि शिफ्टिंग होने से कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी घटता तो शिफ्टिंग कभी नहीं होता। ठीक है, दूसरी चीज जो शिफ्टिंग होता है एल्काइल शिफ्ट या मिथाइल शिफ्ट, इसी को बोलते हैं रीअरेंजमेंट, क्योंकि हुआ कुछ नया नहीं है, एटम इधर से उठ के इधर चला गया तो ये रीअरेंजमेंट है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है? पॉइंट नंबर वन, एडजेसेंट पोजीशन से ही अल्काइल शिफ्ट या हाइड्राइड शिफ्ट होगा। पॉइंट नंबर टू, स्टेबिलिटी बढ़ेगा शिफ्टिंग से तभी शिफ्टिंग होगा। पॉइंट नंबर थ्री, अल्काइल शिफ्ट या हाइड्राइड शिफ्ट इंट्रामोलेकुलर प्रोसेस है, इंटरमोलेकुलर प्रोसेस नहीं है। इंट्रामोलेकुलर मतलब इसी मोलेकुल से हाइड्राइड निकला है और इसी मोलेकुल पे गया है, दूसरे मोलेकुल पे नहीं गया है। तीन पॉइंट हमने बताया, एडजेसेंट पोजीशन से हाइड्राइड या अल्काइल का शिफ्टिंग होगा। शिफ्टिंग तभी होगा जब शिफ्ट होने से स्टेबिलिटी बढ़ेगा कार्बोकैटायन का। एंड लास्ट पॉइंट क्या बताया था, ये इंट्रामोलेकुलर शिफ्टिंग होता है, जिस मोलेकुल से हाइड्राइड या अल्काइल ग्रुप निकलेगा उसी कंपाउंड के पॉजिटिव चार्ज पे जाएगा, वो किसी दूसरे के कंपाउंड के पॉजिटिव चार्ज पे नहीं जाएगा। ठीक है, अब जरा समझते हैं इसको और डिटेल में, होता क्या है, यहां से यहां कैसे गया है। दूसरे एग्जाम्पल से हम समझते हैं, एक दूसरे एग्जाम्पल से इसको हम फिर से समझते हैं। लेकिन अब जरा सोचो, जब ये कार्बोकैटायन रहा ही नहीं, इसमें कन्वर्ट हो गया, इसका मतलब ये जो बेंजीन है, ये जो बेंजीन है, इसका रिएक्शन अगर हम कराते हैं इस कंपाउंड के साथ और ले लेते हैं A L C L three, तो बेसिकली ये दोनों मिलके ये तो बना ही बना है ये, बट ये इसमें कन्वर्ट हो गया, तो ओवरऑल तो ये बचा हुआ है ना, तो ये अटैक करेगा ना बेंजीन पे, क्या बनेगा, ये बनेगा, है ना, ये नहीं बनेगा। फैक्ट ये है कि इसके साथ ये भी बनता है, बट बहुत बहुत कम बनता है, इसलिए हमने इसको काट दिया। मतलब मेजर प्रोडक्ट ये होगा, रीअरेंज प्रोडक्ट मेजर प्रोडक्ट होगा। ऐसा भी तो हो सकता था ना कि जितना टाइम इसको रीअरेंज होने में लगे उतना देर में जो ये कुछ बना था वो इसके साथ रिएक्ट कर ले, इसी वजह से थोड़ा बहुत ये भी बन जाता है, बट ये बहुत कम बनता है। और ऑर्गेनिक में हमेशा मेजर प्रोडक्ट की बात करते हैं तो मेजर प्रोडक्ट ये वाला होगा, ना कि ये वाला होगा। ठीक है, बढ़ते हैं रीअरेंजमेंट रिएक्शन के तरफ। देखो एक न, हाँ, रीअरेंजमेंट कुछ एग्जांपल्स लेते हैं जिससे समझा जाएगा रीअरेंजमेंट। देखो अगर एक कंपाउंड ऐसा कुछ है, ये, ये कितना डिग्री कार्बोकेटायन है? वन डिग्री कार्बोकेटायन है। जरा सोचो, यहां पे मिथाइल है, M E, M E for methyl, M E for methyl, M E for methyl, और ये है सी एच टू प्लस। अब देखो, जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है उसके बगल वाले कार्बन पे मिथाइल ग्रुप है। ये मिथाइल, इस तीनों में से कोई एक मिथाइल सी एच थ्री माइनस बन के इस पे शिफ्ट हो जाएगा। सी एच थ्री माइनस बन के निकला और इस पे चला गया, तो यहां पॉजिटिव चार्ज बन गया। देखो क्या हो गया, यहां पॉजिटिव चार्ज बन गया और ये, ये मिथाइल इधर चला गया, ये बन गया। तुम चाहो तो इसको लिख सकते हो मिथाइल, मिथाइल, मिथाइल। इसको क्या बोलेंगे हम? इसको बोलेंगे मिथाइल शिफ्ट। मिथाइल शिफ्ट है ये, ठीक है। ये वन डिग्री था, वन डिग्री कार्बोकेटायन था, और ये कितना डिग्री कार्बोकेटायन है? थ्री डिग्री कार्बोकेटायन है। तो स्टेबिलिटी बढ़ा है तो ये होगा। क्या क्या हमने पॉइंट बोला था? स्टेबिलिटी बढ़, स्टेबिलिटी बढ़ना चाहिए और एडजेसेंट पोजीशन पे शिफ्टिंग होगा जब भी होगा तो। तो देखो इस कार्बन पे मिथाइल है और बगल वाले पे शिफ्ट हुआ है, दोनों फुलफिल कर रहा है। तीसरा पॉइंट बोला था हमने कि ये इंट्रामोलेकुलर स्टेप्स होता है, इंट्रामोलेकुलर रिएक्शन होता है, इंटरमोलेकुलर नहीं होता है। कहने का मतलब ये हुआ कि तुम ऐसा नहीं कर सकते, जैसे देखो दो, दो चीज हम करते हैं, समझना इसको जरा, या फिर रुको हम डायरेक्ट आते हैं समझाते हैं इसको। ये मिथाइल इधर शिफ्ट कैसे हो रहा होता है, यहां से सी एच थ्री माइनस बन के निकला और इस पे गया। ये ऐसा नहीं होता है कि सी एच थ्री माइनस बन के निकला, अपना इधर उधर घूम रहा है और उसके बाद जब मन हुआ यहां पे चला गया, ये बन गया, ऐसा नहीं होता। अगर ऐसा होता तो जरा सोचो, इसके बगल में जो कंपाउंड था, इसके बगल में भी तो कोई कंपाउंड होगा ना, एक वेसल में एक कंपाउंड थोड़े होता है, ढेर सारा होता है। तो इसके बगल में जो कंपाउंड था, था अगर यहां से मिथाइल निकल के इधर उधर घूम रहा होता, उसके बाद यहां जाता, तो यह भी पॉसिबिलिटी था कि ये मिथाइल निकल के इसी पे ना आके दूसरे मॉलिक्यूल के पॉजिटिव चार्ज पे आ जाए। और अगर ऐसा होता तो फिर ये एक कंपाउंड बनना चाहिए था, जबकि ये कंपाउंड ऑब्जर्व नहीं किया गया है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब सिंपल है कि ये इंट्रामोलेकुलर स्टेप है, इंटरमोलेकुलर स्टेप नहीं है, क्योंकि यहां से निकल के दूसरे मॉलिक्यूल के पॉजिटिव चार्ज पे जाना ये इंटरमोलेकुलर है, और ऐसा कोई रिजल्ट अभी तक ऑब्जर्व नहीं किया गया है। इसका मतलब हाइड्राइड शिफ्टिंग, मिथाइल शिफ्टिंग, ये सब इंट्रामोलेकुलर स्टेप है। मतलब जिस मॉलिक्यूल से हाइड्राइड निकलेगा, जिस मॉलिक्यूल से मिथाइल ग्रुप निकलेगा, C H three minus methanide group बोलना चाहिए in fact, C H three minus group निकलेगा, उसी कंपाउंड के पॉजिटिव चार्ज पे वो जाएगा, और वो भी एडजेसेंट पोजीशन वाले पे। ठीक है, अब इसका थोड़ा सा हम, आ, ट्रांजिशन स्टेट बना देते हैं, समझ में आ जाएगा तुमको। देखो होता क्या है इससे, ये शिफ्टिंग कैसे होता है? ऐसा नहीं कि सी एच थ्री माइनस निकला अपना घूम फिर के आया फिर यहाँ पे गया, ऐसा नहीं होता है। होता क्या जरा देखो, इस कार्बन पे क्या है, इस कार्बन पे दो दो हाइड्रोजन है और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है और इधर क्या है, मिथाइल है, मिथाइल है, मिथाइल है। ये सी एच थ्री है, सी एच थ्री है, सी एच थ्री है। देखो क्या होता है, ये बॉन्ड टूटता जाता है और इधर बॉन्ड बनता जाता है। जरा गौर करो, फाइनली बना तो ये है, बना तो ये है, यहां पॉजिटिव चार्ज और सॉरी यहां पॉजिटिव चार्ज, यहां सी एच थ्री, इधर सी एच थ्री, इधर सी एच थ्री। फाइनली बना तो ये है, लेकिन कैसे बना है जरा गौर करना। ये यहां से निकल रहा है और इधर शिफ्ट हो रहा है और ये बॉन्ड साथ साथ टूट रहा है। जरा गौर करना, देखो हम यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट बनाते हैं, यहाँ पे एक मिथाइल, इधर मिथाइल और यहाँ पे क्या है, दो हाइड्रोजन है, मतलब इस कार्बन पे कोई, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, कोई मिथाइल नहीं है। तो देखो ये सी एच थ्री माइनस वन का सोचो निकल गया, नहीं निकल रहा है, तो यहां पे क्या हो रहा है, प्लस डेल्टा आ रहा है, और यही प्लस डेल्टा बढ़ते बढ़ते कंप्लीट पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये निकल रहा है, निकल रहा है, इस पे माइनस आ रहा है और इस पे प्लस आ रहा है और इसका माइनस इस पे ट्रांसफर हो रहा है। ये माइनस ले रहा है, खींच रहा है इलेक्ट्रॉन को, इस पे माइनस बन रहा है और ये माइनस इस पे ट्रांसफर हो रहा है, मतलब ये माइनस और ये प्लस बॉन्ड बन रहा है। कहने का मतलब ये बॉन्ड का टूटना और इस बॉन्ड का बनना दोनों साइमल्टेनियस है। मतलब ये सी एच थ्री इधर बॉन्ड टूट रहा है और इधर बॉन्ड बन रहा है। अब जरा गौर करना, ये जितना टूटा उतना ही इधर बन गया, मतलब ये जितना इस पे निगेटिव आया उतना निगेटिव तो इधर न्यूट्रलाइज हो गया। तो यहां पे क्या हुआ, प्लस डेल्टा जनरेट हुआ और इसका निगेटिव इस पॉजिटिव से न्यूट्रलाइज हुआ और इसका निगेटिव डेल्टा निगेटिव था तो इसका पॉजिटिव पूरा तो न्यूट्रलाइज नहीं होगा, थोड़ा पॉजिटिव तो बचेगा, मतलब यहां डेल्टा पॉजिटिव रहेगा ट्रांजिशन स्टेट में, मतलब इससे ये बनने के बीच का स्टेप। देखो ये सी एच थ्री बन के निकल रहा था जिसके वजह से यहां प्लस डेल्टा जनरेट हो रहा था, ये सी एच थ्री माइनस इसके साथ बॉन्ड भी सेम ही स्टेप में बना रहा है, इसका मतलब इसका इस पे तो ओवरऑल चार्ज नहीं है क्योंकि इस पे जो निगेटिव आ रहा है वो निगेटिव इसके साथ बॉन्ड बना के खत्म हो रहा है और यहां पे प्लस डेल्टा जनरेट हो रहा है और यहां का प्लस कंज्यूम होके, यहां का प्लस चार्ज खत्म होके प्लस डेल्टा बना है। फाइनली यहां पे कंप्लीट प्लस डेल्टा, प्लस डेल्टा से कंप्लीट प्लस वन बन जाएगा और ये प्लस डेल्टा से घटते घटते जीरो हो जाएगा। ठीक है, ये चार्ज बढ़ते बढ़ते प्लस डेल्टा बना है और ये घटते घटते प्लस डेल्टा बना है। घटते घटते ये जीरो हो जाएगा, बढ़ते बढ़ते ये बंद हो जाएगा, ये बन गया। मतलब इससे ये बनने के दरमियान ट्रांजिशन स्टेट ये बना है। अब तुम बताओ, एक तरफ हाथ छोड़ रहा है, एक तरफ हाथ पकड़ रहा है, तो ये क्या कभी भी मॉलिक्यूल से फ्री हो पाएगा कि दूसरे मॉलिक्यूल पे अटैक करे? ऐसा कभी नहीं होगा। ये जब होगा जब क्या होगा, इंट्रा मोलेकुलर होगा, इंटरमोलेकुलर कभी नहीं होगा। ठीक है, आई थिंक समझ आया होगा। इंपॉर्टेंट है ये चीजें एडवांस पॉइंट ऑफ व्यू से and NEET point of view से। नीट के लिए तो मैकेनिज्म उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एडवांस के लिए ये स्टेप्स इंपॉर्टेंट है। बट एम्स में पहले पूछता था बड़ा। इसके बाद बढ़ते हैं थोड़ा आगे, कुछ अब आ, एग्जाम्पल लेते हैं और उसमें रीअरेंजमेंट कराने का कोशिश करते हैं। कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, देखो कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, तुम्हें बताना है किसमें रीअरेंजमेंट होगा किसमें रीअरेंजमेंट नहीं होगा। ये है, ये है कार्बोकेटाइन, ये है कार्बोकेटाइन, ये है कार्बोकेटाइन, ये कार्बोकेटाइन। पहले इतना देख लेते हैं हम, जरा गौर करना। ये, ये जो कार्बोकेटाइन है वन डिग्री है, बट इसके बगल वाले कार्बन पे एक मिथाइल ग्रुप है और दो हाइड्रोजन ग्रुप है। अगर हाइड्रोजन को शिफ्ट कर दें, हाइड्राइड शिफ्ट कर दें, हाइड्राइड शिफ्ट करें, हाइड्राइड शिफ्ट करें तो क्या हो जाएगा, ये कार्बोकेटाइन बनेगा। वन डिग्री से टू डिग्री कार्बोकेटाइन बनेगा, स्टेबिलिटी बढ़ा इसलिए ऐसा होगा। यहां पे जरा देखो, यहां पे ये मिथा, यहां पे जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है ये एक्चुअली वन डिग्री कार्बोकेटाइन है। जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है उसके बगल वाले कार्बन पे दो मिथाइल है और एक हाइड्रोजन है। अगर तुम हाइड्रोजन को शिफ्ट करते हो तो देखो क्या बनेगा, मतलब हाइड्राइड शिफ्ट करते हैं, हाइड्राइड शिफ्ट करते हैं तो बनेगा ये कार्बोकेटाइन। और अगर मिथाइल शिफ्ट करते हैं, इस मिथाइल को शिफ्ट करते हैं तो बनेगा ये कार्बोकेटायन, गौर करना, ये मिथाइल को शिफ्ट करते हैं। दो ऑप्शन है तुम्हारे पास, इस कार्बन के पास मिथाइल है और एक हाइड्रोजन भी है, तो हाइड्राइड को शिफ्ट करते हो तो ये बनेगा, मिथाइल को शिफ्ट करते हो तो ये बनेगा। अब तुम खुद बताओ, इसको नीचे की ओर बनाओ या ऊपर की ओर बनाओ, बात एक ही है। अब तुम खुद बताओ, ये बना थ्री डिग्री और ये बना टू डिग्री कार्बोकेटायन। बताओ वन डिग्री से थ्री डिग्री बनेगा या वन डिग्री से टू डिग्री बनेगा? चाहे टू डिग्री बने या थ्री डिग्री बने, दोनों ही वन डिग्री से ज्यादा स्टेबल है। लेकिन ज्यादा स्टेबल कौन है टू डिग्री और थ्री डिग्री में? ऑफ कोर्स थ्री डिग्री, इसलिए ये नहीं होगा, कौन होगा? ये होगा। ये अलग बात है, थोड़ा बहुत ये भी बनेगा, बट मेजर प्रोडक्ट ये बनेगा, इसके क्रॉस्पॉन्डिंग जो प्रोडक्ट होगा वो मेजर होगा, मतलब ये रीअरेंज होके इसमें कन्वर्ट होगा। सिमिलरली इसको अगर देखें तो इस पॉजिटिव चार्ज के, के बगल वाले कार्बन पे दो मिथाइल है और एक हाइड्रोजन है, इधर तो तीन हाइड्रोजन है, तो अगर इधर वाला हाइड्रोजन को शिफ्ट कर दिए तो टू डिग्री से वन डिग्री हो जाएगा, ये टू डिग्री कार्बोकेटाइन है। इधर वाला हाइड्रोजन शिफ्ट कर दोगे तो यहां पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। एक्चुअली जहां से हाइड्राइड शिफ्ट होता है ना वहीं पे पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, या जहां से मिथाइल ग्रुप का शिफ्टिंग होता है, मिथेनाइड ग्रुप का शिफ्टिंग होता है, मिथेनाइड बोलते हैं कार्बेनाइन, सी एच थ्री माइनस बन के निकलता है ना, इस वजह से मिथेनाइड का शिफ्टिंग होगा या हाइड्राइड का शिफ्टिंग होगा, वहीं पे पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो यहां से अगर हाइड्राइड शिफ्ट करोगे तो यहां पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, टू डिग्री से और वन डिग्री बन जाएगा, अनस्टेबल ये तो नहीं होगा। तो अब यहां पे ऑप्शन है, दो मिथाइल है और एक हाइड्राइड है, हाइड्राइड शिफ्ट कर दो तो देखो क्या बनेगा, हाइड्राइड शिफ्ट कर दो, हाइड्राइड शिफ्ट कर दो तो देखो क्या बनेगा, थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन बन जाएगा। जबकि अगर यहां से मिथाइल शिफ्ट करोगे तो टू डिग्री कार्बोकेटाइन बनेगा, और टू डिग्री से थ्री डिग्री ज्यादा स्टेबल होता है, इसलिए हम थ्री डिग्री वाला ही बनाएंगे। ठीक है, इसी तरह यहां पे देखो, यहां पे देखो ये टू डिग्री ही, टू डिग्री ही कार्बोकेटाइन है, टू डिग्री कार्बोकेटाइन है, क्योंकि जिस कार्बन में पॉजिटिव चार्ज है वो दो मिथाइल ग्रुप, दो एल्काइल ग्रुप से जुड़ा हुआ है, टू डिग्री हुआ। अब इसके बाद देखो ये रीअरेंज होके बना लेता है ये कंपाउंड, बट ये भी तो टू डिग्री है, ये टू डिग्री कार्बोकेटाइन, ये भी टू डिग्री कार्बोकेटाइन, फिर क्यों रीअरेंजमेंट हुआ? रीअरेंजमेंट इसलिए हुआ, पहले देखो रीअरेंजमेंट में हुआ क्या है, यहां का जो हाइड्रोजन है ना, दो हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन शिफ्ट हो गया है, एक हाइड्रोजन शिफ्ट हो गया, मतलब ये हुआ है हाइड्राइड शिफ्ट, और हाइड्राइड शिफ्ट होने के बाद ये बना है। तो टू डिग्री से टू डिग्री बनने का फायदा क्या हुआ सर? फायदा हुआ, यहां पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस में नहीं है और यहां पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस में है, मतलब यहां पे रेजोनेंस है, रेजोनेंस, विथ पॉजिटिव चार्ज, और रेजोनेंस ये पॉजिटिव चार्ज स्टेबलाइज होगा, तो इससे ये ज्यादा स्टेबल है, इस वजह से ये शिफ्टिंग हुआ है। तुम्हारे दिमाग में एक बात और आ सकता है कि सर इस कार्बन पे तीन ग्रुप है, दो हाइड्रोजन है और एक ये ग्रुप है, तो हाइड्रा-, हाइड्रोजन को तो शिफ्ट करा दिया हाइड्राइड बना के, इसको भी तो शिफ्ट करा सकते थे, करा के देख लो, इसको शिफ्ट करा दोगे ना तो यहां पॉजिटिव चार्ज जो आएगा ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन बन जाएगा, जो कि इससे भी अनस्टेबल होगा। इस वजह से यहां पे तीन ऑप्शन जरूर है, दो हाइड्रोजन का और एक फिनाइल का, पूरे बेंजीन रिंग ही शिफ्ट हो जाए, ऐसा हो सकता है। चलो करा के हम देख लेते हैं तुमको। देखो अगर ये जो यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन ना शिफ्ट होके ये पूरा पीएच माइनस वन के शिफ्ट हो जाए, पीएच फिनाइल को पीएच से भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो देखो क्या हो जाएगा। तो हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा फिनाइल और ये आ जाएगा पॉजिटिव। देखो तो जरा, ये टू डिग्री था, ये टू डिग्री कार्बोकेटायन है, टू डिग्री है, और ये वन डिग्री कार्बोकेटायन। बताओ स्टेबल से अनस्टेबल बनेगा? नहीं होगा। क्या होगा? यहां से फिनाइल का शिफ्टिंग नहीं होगा, हाइड्रोजन का ही शिफ्टिंग होगा। तुम्हारे सिलेबस में इलेवेंथ में तुमको हाइड्राइड शिफ्टिंग, अल्काइल शिफ्टिंग और फिनाइल शिफ्टिंग ही देखने को मिलेगा, ठीक है। और इनफैक्ट ट्वेल्थ में भी हाइड्राइड शिफ्टिंग, अल्काइल शिफ्टिंग और मिथ-, आ, फिनाइल शिफ्टिंग ही देखने को मिलेगा। हायर CHEMISTRY में और भी चीजों का शिफ्टिंग होता है, बट विद इन सिलेबस बात करें hydride, alkyl and phenyl shifting. और, आ, इस, आ, रीअरेंजमेंट रिएक्शन के बारे में ट्वेल्थ में और डिटेल में पढ़ना है। तो ये था, इसकी बात किया हमने। अब आते हैं इस पे, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है भाई, इधर हटाते हैं जरा। देखो ये जो कंपाउंड है, ये जो कंपाउंड है, ये, ये देखो होगा क्या, जरा गौर करना, ध्यान देना, ये सब ब-, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जहां पे पॉजिटिव चार्ज है उसके बगल वाला कार्बन पे, इसके बगल वाले कार्बन पे तुम्हारे पास तीन ऑप्शन है। एक तो ये वाला, ये एक ये और एक हाइड्रोजन, ठीक है। अब तुम क्या करो, यहां पे जो हाइड्रोजन है इस हाइड्राइड, इस हाइड्रोजन को शिफ्ट करो यहां पे, देखो क्या होगा।
नहीं, 1 डिग्री से 3 डिग्री बना, लगता है ऐसा होना चाहिए। 1 डिग्री है ये कार्बोकेटायन और ये 3 डिग्री बना, ऐसा होना चाहिए। जरा बढ़ते हैं आगे, एक काम करते हैं। अब ये जो साइक्लिक कंपाउंड है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन को शिफ्ट ना करके ये पूरे इसको तोड़ते हैं, इसको, और तोड़ के यहाँ पे माइनस बनाते हैं। जरा गौर करो, करना यही होता है ना, जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज होता है उसके बगल वाले कार्बन पे जो अल्काइल ग्रुप होता है वो शिफ्ट होता है। तो एक तरह का अल्काइल ग्रुप ही है ना, कार्बन हाइड्रोजन का ही ना चेन है। तो सोचो इसको इधर से तोड़ो, इधर से तोड़ते जाओ और इधर बनाते जाओ, देखो क्या होगा। ये इधर ये बॉन्ड खुल गया, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, और ये माइनस इसके साथ जुड़ गया, देखो क्या हो जाएगा, ये बन गया। इसी को थोड़ा सिंपल बना के लिखें तो ये 5 मेंबर रिंग है और एक कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है। अभी भी ये 1 डिग्री कार्बोकेटायन था और ये 2 डिग्री कार्बोकेटायन है। तो बताओ 1 डिग्री से 2 डिग्री बना, अगर इस रिंग को ओपन करके शिफ्ट किए तो, और हाइड्राइड को शिफ्ट किए तो 1 डिग्री से 3 डिग्री बना। कौन वाला शिफ्टिंग होना चाहिए? तुम्हें लगेगा सर ऊपर वाला शिफ्टिंग होना चाहिए क्योंकि 1 डिग्री से 3 डिग्री ज्यादा स्टेबिलिटी बढ़ रहा है, यहाँ पे उतना नहीं बढ़ रहा है। लेकिन जरा गौर करना, यहाँ पे ये एज ए होल ये कंपाउंड बहुत कम स्टेबल है। क्यों? क्योंकि इसमें एंगल स्ट्रेन है और इसमें एंगल स्ट्रेन, इसमें एंगल स्ट्रेन है, इसमें भी एंगल स्ट्रेन है, इसमें एंगल स्ट्रेन है, बट इसमें एंगल स्ट्रेन कम हुआ है। जरा गौर करना, यहां कितना एंगल स्ट्रेन है, यहां पे 109 माइनस सिक्सटी, सॉरी 109 माइनस 90, यहां पे एंगल स्ट्रेन हमने पढ़ाया है जीओसी में 109 माइनस 90, जबकि यहां पे एंगल स्ट्रेन कितना, हाइब्रिडाइजेशन sp2, तो ये एंगल होना चाहिए था 120, एंगल स्ट्रेन 120 माइनस 90, टू वन डिग्री से 3 डिग्री जरूर हुआ है बट एंगल स्ट्रेन बढ़ गया है। यहां 1 डिग्री से 2 डिग्री हुआ है, स्टेबिलिटी भी बढ़ा और एंगल स्ट्रेन भी घटा है। कैसे एंगल स्ट्रेन घटा है जरा गौर करो, यहां पे एंगल स्ट्रेन कितना है 109 माइनस 90, यहां पे एंगल स्ट्रेन कितना है, इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2, sp2 मतलब ये एंगल कितना होना चाहिए था 120 minus 5 member ring, internal angle कितना होगा बताओ, कितना होगा, 108 के आसपास होगा, 108 के आसपास होगा, 108 के आसपास होगा। मैथमेटिक्स स्टूडेंट निकाल सकते हो वैल्यू, 108 के आसपास होगा। ये माइनस कर दो, कितना का एंगल स्ट्रेन आया, एंगल स्ट्रेन आया 12 डिग्री का, और 12 डिग्री के आसपास। यहां बताओ कितना का एंगल स्ट्रेन आया, नाइन, यहाँ पे एंगल स्ट्रेन आया 19 डिग्री के आसपास, तो एंगल स्ट्रेन भी घटा, मतलब एंगल स्ट्रेन के कारण जो अनस्टेबिलिटी था, जो ये अनस्टेबल था एंगल स्ट्रेन के कारण, एंगल स्ट्रेन इसमें घटा, जिससे स्टेबिलिटी इसका क्या हुआ, बढ़ा। ठीक है, एंगल स्ट्रेन घटने के कारण स्टेबिलिटी बढ़ा, 1 डिग्री से 2 डिग्री होने के कारण भी स्टेबिलिटी बढ़ा, दोनों कंडीशन इसमें फेवरेबल, इसलिए ये नहीं होगा, ये होगा। ठीक है, मतलब 4 मेंबर से 5 मेंबर बन गया, इसलिए एंगल स्ट्रेन घटा। ठीक है, इस स्टेप को, इसको रिंग एक्सपेंशन भी बोलते हैं, रिंग एक्सपेंशन, रिंग एक्सपेंशन। ठीक है, ये इनफैक्ट मिथाइल शिफ्ट टाइप का ही चीज है, ये रिंग में था तो ये इधर से खुल के इधर शिफ्ट हो गया और कुछ नहीं। अगर यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट की बात करें, इससे इसमें शिफ्ट हुआ तो ट्रांजिशन स्टेट कैसा होना चाहिए, ट्रांजिशन स्टेट देखो, इधर बॉन्ड बनता जाएगा, इधर बॉन्ड टूटता जाएगा, यहाँ का प्लस चार्ज खत्म होते खत्म होते होते प्लस डेल्टा बनेगा और यहाँ पे प्लस चार्ज बढ़ते बढ़ते प्लस डेल्टा बनेगा और एक टाइम ये पूरा टूट जाएगा, ये प्लस चार्ज कंप्लीटली जनरेट हो जाएगा और ये पूरा बन जाएगा, ये प्लस चार्ज कंप्लीटली खत्म हो जाएगा और ये बन जाएगा। ठीक है, तो ये है रिंग एक्सपेंशन। इसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स और देखते हैं। देखो, अगर दिया रहे कुछ ऐसा, ये कार्बोकेटायन, तो क्या इसको रिंग एक्सपैंड करके ये हम बना देंगे? तो हमारा आंसर होगा नो, ऐसा हम नहीं करेंगे, क्योंकि ऑफ कोर्स इसमें रिंग, अ, एंगल स्ट्रेन ज़्यादा है और इसमें एंगल स्ट्रेन कम है। इसमें एंगल स्ट्रेन 109 माइनस सिक्सटी है और इसमें 109 माइनस नाइन्टी है, एंगल स्ट्रेन कम है। लेकिन हमने बताया था कि एक स्पेशल टाइप का कार्बोकेटायन होता है जिसका स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होता है, डांसिंग रेजोनेंस टाइप का चीज़ इसमें होता है। हालांकि फिर से हम बता दें, डांसिंग रेजोनेंस कोई स्टैंडर्ड टर्म नहीं है, बट इंडस्ट्री में, एजुकेशन फील्ड में, इंडिया में कोचिंग इंडस्ट्री में चलता है। तो हमने जीओसी में बताया होगा इसका स्पेशल स्टेबिलिटी होता है, ये बहुत ही स्टेबल कार्बोकेटायन होता है, इसके वजह से इनफैक्ट ये इतना स्टेबल होता है कि इससे भी ज़्यादा स्टेबल होता है। ये किसी कार्बन के साथ 3 फिनाइल लगा दो और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, इससे भी ज़्यादा ये स्टेबल होता है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा स्टेबल होने के कारण।